Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज के वीडियो में मैं कुछ ऐसे टिप्स शेयर कर रही हूँ जो घर के हम एकदम से वेस्ट चीज़ों से मैं टिप्स शेयर कर रही हूँ, जिन्हें हम वेस्ट समझकर लगभग फेंक ही देते हैं। तो मेरी पहली टिप जो है वो इस तरह के नेट को लेकर है। काफ़ी सारे हम ऐसे सामान लाते हैं जिसके जिस जो सामान हमें इस तरह के नेट में मिलते हैं, सामान को हम निकाल लेते हैं, लेकिन ये नेट का हम इस्तेमाल नहीं करते, इसे हम फेंक देते हैं। तो इसका पहला इस्तेमाल हम सोप को लेकर करेंगे। फ्रेंड्स, अक्सर क्या होता है कि नहाने वाले सोप को इस्तेमाल करने के बाद सोप केस में रखते हैं तो पानी के कारण थोड़ा सा गल जाता है और उसे जब हम उठाते हैं तो काफ़ी गीला सा रहता है, जिससे कि वो हमें यूज़ करने में भी अच्छा नहीं लगता है और काफ़ी साबुन वेस्ट हो जाता है। तो हम क्या करेंगे, साबुन को इसमें डाल कर एक नॉट लगा देंगे। उसके बाद इस इसका जो होल है उसमें आप इसे टांग के रख सकते हैं, जिससे क्या होगा कि साबुन पर पानी बिल्कुल भी नहीं रहेगा, जिससे कि साबुन आपका गलेगा नहीं। और आप इसे इस नेट के साथ ही साबुन लगा सकते हैं, जिससे ये स्क्रब का काम करेगा। दूसरा इस्तेमाल, मेरे पास दो नेट है तो मैं इसका दूसरा इस्तेमाल कर रही हूँ और आपको बता रही हूँ कि आप इसके साथ तीसरा इस्तेमाल भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, प्याज प्याज और लहसुन जो है उसे हम कहीं भी स्टोर करने के लिए नेट वाले या जाली वाले चीज़ में ही रखते हैं ताकि उसमें हवा लगते रहे। इसे हम किसी बंद कंटेनर में या बॉक्स में नहीं रखते हैं, क्योंकि बंद में रखने से ये ख़राब हो जाते हैं। आलू को भी हम इसी तरह से रखते हैं, लेकिन मेरे पास दो पैकेट था तो मैं बस प्याज लहसुन के साथ बता रही हूँ। तो हम क्या करेंगे, जो नेट है उसमें हम प्याज को ले लेंगे, क्योंकि प्याज हम अक्सर दो किलो तीन किलो रखते हैं। तो ये नेट थोड़ा बड़ा है तो इसमें लगभग दो से तीन किलो प्याज आ सकता है। तो मेरे पास एक किलो प्याज था तो मैं इसमें डाल दी हूँ आपको दिखाने के लिए। इसके बाद हम क्या करेंगे कि नेट को ऊपर एक नॉट लगा देंगे। नॉट लगाने के बाद आप चाहें तो इसे बास्केट में भी रख सकते हैं। इससे क्या होगा कि प्याज के छिलके जो है वो, वो गिर जाते हैं निकल के, जिससे हमारे किचन का सरफेस जो है वो गंदा होता है, वो नहीं होगा, क्योंकि नेट के कारण जो भी छिलके होंगे वो नेट के अंदर ही रहेंगे और नेट के एक तरफ हम कट लगा देंगे, जिससे कि हम प्याज को काफ़ी आसानी से निकाल सकें, प्याज निकालने में हमें परेशानी ना हो। इसके बाद इसे आप चाहें तो इसे हैंग करके भी रख सकते हैं या किसी टोकरी में भी रख सकते हैं। इसी तरह से आप लहसुन को भी रख सकते हैं और इसी तरह से आप आलू को भी रख सकते हैं। तो इस तरह से आप वेस्ट वाले नेट का काफ़ी अच्छा इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मेरी अगली टिप जो है वो इस तरह के फूड कंटेनर की है। फ्रेंड्स, जब भी हम कभी रेस्टोरेंट से कोई भी खाने की चीज़ मंगाते हैं तो वो हमें इस तरह के कंटेनर में मिलते हैं। तो खाना खाने के बाद हम इस तरह के कंटेनर जो है इसे फेंक देते हैं। काफ़ी लोग इसमें कुछ सामान रखने के लिए इस्तेमाल करते हैं। उससे हटकर मैं यहाँ इसके कंटेनर और उसके लिड दोनों का ही दो इस्तेमाल आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो पहला जो है वो हम कंटेनर के साथ करेंगे। तो सबसे पहले मैंने क्या किया कि फूड कंटेनर को ले लिया है और मैंने एक रॉड को गर्म किया है। आप चाहें तो स्क्रू ड्राइवर या कोई बड़ी कील हो उसे गर्म कर लेंगे। बस सावधानी से गर्म करें ताकि आपके हाथ जले नहीं। उसके बाद हम क्या करेंगे कि कंटेनर के बैक साइड में इस तरह से ढेर सारे होल्स बना देंगे। जब बैक साइड में काफ़ी सारे होल्स बन जाए तो हम क्या करेंगे, कंटेनर के किनारे में दो होल बनाएँगे जिससे कि हम इसमें इसे लटकाने के लिए एक लूप बना सकें। तो मैंने यहाँ दो होल इसी गर्म रॉड से कर लिया है ताकि हम इसमें धागे या ऊन को डालकर लूप बना सकें। आपके पास अगर धागा हो, ऊन हो या प्लास्टिक की धागे हो, उससे आप इसमें एक हाइट की लेंथ, हाइट की लूप बना ले ताकि आप इसे आप अपने वॉश बेसिन, सॉरी, सिंक में कहीं भी टांग सके। अगर आपके सिंक में नल ऐसा है कि आप नल के ऊपर टांग सके तो उसी के अकॉर्डिंग आप लूप बनाइएगा, नहीं तो आप किसी कील में इसे हैंग कर सकते हैं। तो मैंने क्या किया है कि मेरा जो सिंक में नल है, नल से होल्ड होने लायक ही लेंथ की मैंने इसमें लूप बनाई है ताकि मैं इसे नल पर टांग सकूँ, क्योंकि जब भी हम वॉश बेसिन में बर्तन साफ़ करते हैं तो काफ़ी सारी ऐसी खाने के पार्टिकल होते हैं जो पानी के साथ ही हमें ड्रेन करने पड़ते हैं और जो ड्रेन करने से ड्रेनेज में फंस जाते हैं। तो हम क्या करेंगे कि प्लेट वगैरह में पानी डालने के बाद हम खाने के पार्टिकल को इस कंटेनर में डाल देंगे। कंटेनर के बैक में होल करने के कारण क्या होगा कि जो भी खाने के फ़ूड पार्टिकल होंगे वो कंटेनर में रह जाएँगे और पानी जो है वो हमारे सिंक में बह जाएगा। तो देखिए इस तरह से हम इसे लगा लेंगे। मैंने यहाँ नल में ही होल्ड किया है, इसे मैं नल के ऊपर से लगा दूँगी। इस तरह, इस जगह पर लगाने से क्या हो रहा है कि ये थोड़ा सा स्लिप करके गिर जा रहा है। मैं आपको एक बार करके दिखाती हूँ। मैंने जब पहले किया था तो ये बाउल जो है वो गिर जा रहा था, तो मैं इसे नल के ऊपर से करूँगी ताकि ये स्टैक मतलब अच्छी तरह से वहाँ पर होल्ड हो सके। तो मैं क्या करूँगी कि इसके, इसे इस तरह से आपको फिक्स करना है कि ये गिरे नहीं, क्योंकि सिंक के किनारे स्पेस कम है, तो मैं इसे नल के ऊपर से कर दूँगी जिससे कि ये अच्छी तरह से यहाँ टिक सके। और जो भी फूड पार्टिकल वाले पार्ट हो उसे हम धोने के बाद, जैसे चावल के छोटे छोटे दाने होते हैं कुछ, या चाय पत्ती हो, उसे हम इसमें डाल देंगे। तो इस तरह से आपके वेस्ट फूड पार्टिकल है जो ड्रेनेज में जाने से बच जाएँगे। फ्रेंड्स, फूड कंटेनर का जो ढक्कन है उसका भी मैं आपके साथ एक इस्तेमाल शेयर कर रही हूँ। तो मैंने इसे अभी धोया था तो वो गीला था, तो मैं इसे अच्छी तरह से पोंछ ले रही हूँ, क्योंकि इसके ऊपर हमें गम लगा के या डबल साइड टेप लगा के चिपकाना है। तो पानी रहने से ये अच्छी तरह से चिपकेगा नहीं, तो मैंने ढक्कन को कपड़े से अच्छी तरह से पोंछ लिया है। आप चाहें तो इसे चिपकाने के लिए फेविक्विक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या आप डबल साइड टेप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ डबल साइड टेप को का एक इंच का टुकड़ा लेके इस पर चिपका लिया है और उसके ऊपर के पेपर को हटा लिया। उसके बाद हम क्या करेंगे कि किसी भी खाली पेस्ट के ढक्कन को इस तरह से चिपका लेंगे। इस तरह से फ्रेंड्स ये एक ढक्कन काफ़ी अच्छा बनकर तैयार हो जाएगा कि जिसे हम किसी भी खाने पीने के चीज़ जो होते हैं, जो थोड़ी अमाउंट में हमें रखना होता है तो इसे ढकने के लिए हमें प्लेट का इस्तेमाल करना पड़ता है। और प्लेट जो होता है वो राउंड में होता है कभी कभी बर्तन में अटक जाता है, इससे गिरने का डर रहता है। तो इस तरह से हम वेस्ट चीज़ से बर्तन को ढकने का एक टूल बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, मेरी अगली टिप जो है वो प्याज को लेकर है। कभी कभार आपने देखा होगा कि जब भी हम प्याज कट करते हैं तो हम देखते हैं प्याज अंदर से सड़ा हुआ है। तो मैंने जिस तरफ़ प्याज का जड़ होता है वहीं पर काटने से मुझे दिख गया कि ये प्याज थोड़ा सा सड़ा हुआ है, इसका इस्तेमाल मैं खाना बनाने में नहीं कर रही हूँ। तो मैंने सोचा इस वेस्ट प्याज का इस्तेमाल मैं कर लूँ और साथ ही इसकी वीडियो में भी मैं आपको दे दूँ। तो मैंने क्या किया है कि प्याज के दूसरे साइड को मैंने कट कर लिया है। कट करने के बाद मैं इसके अंदर से थोड़ा सा इसका गुदा निकाल दे रही हूँ ताकि प्याज के अंदर थोड़ा सा स्पेस बन जाए, ताकि हम इसमें जो कुछ और इंग्रेडिएंट्स है उसे डाल सकें। तो बहुत ही सावधानी के साथ हमें इसके अंदर से पल्प या गुद्दे को निकालना है ताकि इसमें थोड़ा सा स्पेस बन सके, ताकि हम इसके अंदर बाती में कुछ इंग्रेडिएंट्स डाल के रखेंगे। तो मैंने यहाँ एक कॉटन कपड़े का टुकड़ा लिया है, आप चाहे तो कॉटन भी ले सकते हैं। कॉटन में डालने से क्या होता है कि यहाँ मैंने यहाँ लौंग, अजवाइन और कपूर को डाला है। तो रुई में क्या होता है कि कभी कभार रुई नीचे से फट जाती है और निकल जाती है, इसलिए मैंने कपड़े का इस्तेमाल किया है, क्योंकि जो भी सामान है वो कपड़े में अच्छी तरह से सिक्योर रहे और वो अच्छी तरह से जल सके, गिरे नहीं। तो इसे, इन सारे सामानों को मैंने इसमें रखने के बाद इसे अच्छी तरह से इस तरह से रोल करते हुए फोल्ड कर लिया है। इसके बाद मैंने इसे अपनी हथेली पर रख के इस तरह से रगड़ लिया है ताकि ये अच्छी तरह से बाती जैसा बन जाए। अब इसे हम क्या करेंगे कि प्याज के बीच में जो पल्प को निकाल के मैंने स्पेस बनाया था उसमें हम इससे डाल देंगे। इसके बाद आप इसमें चाहें तो तिल का तेल, नीम का तेल डाल सकते हैं अगर आपके पास हो तो। मेरे पास अभी ये दोनों तेल नहीं है तो मैंने यहाँ सरसों का तेल डाला है। सरसों का तेल हम इसमें डाल देंगे और बत्ती जो है जिसे हमने कपड़े या आप रुई से बनाया उसे अच्छी तरह से हम गीला कर देंगे ताकि वो अच्छी तरह से जल सके। इसके बाद हम क्या करेंगे कि इसे जला लेंगे। इसे जलाने के बाद जब इसमें से धुआँ निकलने लगे, फ्रेंड्स मैंने फर्स्ट टाइम इसे जलाया तो अच्छी तरह से जली नहीं, माचिस की तीली बुझ गई। तो मैंने इसे फिर से दूसरी माचिस की तीली से जला लिया है। जला लेने के बाद जब इसमें से धुआँ निकलने लगे तो आप देखिएगा कि इसमें से काफ़ी अच्छी फ्रेगरेंस आती है। जो फ्रेगरेंस जो है हमें तो अच्छी लगती है, लेकिन वो मक्खी मच्छर को पसंद नहीं आती है। तो इस तरह से इसे जलाने के बाद आप अपने घर में, किचन में, घर के कॉर्नर वाले साइड में घुमा लें, जिससे क्या होगा कि जो भी इन साइड में मच्छर मक्खी होंगे वो निकल जाएँगे। फ्रेंड्स आज बारिश हो रही है इसलिए काफ़ी अंधेरा अंधेरा है, तो इसे आप घर के अंधेरे अंधेरे पार्ट में ज़रूर करें, क्योंकि अंधेरे वाले जगह में ही मच्छर रहते हैं। मक्खी तो ऐसे भी शरीर पर भिनभिनाती रहती है, लेकिन मच्छर जो होते हैं वो घर के कॉर्नर या अंधेरे वाले पार्ट में होते हैं। तो इसे घर में घुमाने के बाद मैंने क्या किया है कि कमरे के एक कॉर्नर में रख दिया है।